इस वीडियो में पास्ट Continuous Tense की इंटरोगेटिव और डबल इंटरोगेटिव वाक्यों के अंग्रेजी किस प्रकार बनती है उसके बारे में जानते हैं। तो जैसा कि आपको पता ही है कि इंटरोगेटिव वाक्यों में अभी तक जिस कोई भी टेंस आया तो हमने उसकी हेल्पिंग वर्ब को शुरू में रखा है। तो इसमें हेल्पिंग वर्ब थी वाज या वर, तो हेल्पिंग वर्ब वाज या वर का प्रयोग वाक्य के शुरू में करते हैं। जैसे वाज या वर शुरू में आ गया, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट यदि हो तो वाक्य में, वर्ब की first form plus I N G और फिर ऑब्जेक्ट और फिर अदर वर्ड। एग्जाम्पल देखेंगे, क्या लड़के कक्षा में शोर मचा रहे थे? तो क्या करेंगे, वर दी बॉयज़, क्योंकि लड़के बहुवचन है तो इसलिए वर लगाया, were the boys making a noise in the class. इसी प्रकार अगला उदाहरण, क्या पिताजी समाचार पत्र नहीं पढ़ रहे थे? तो वाज फादर, फादर एक वचन है तो वाज लगा दिया, वाज फादर नॉट नहीं है इसलिए नॉट आ गया सब्जेक्ट के बाद, reading the newspaper, was father not reading the newspaper. अब नंबर तीसरा उदाहरण, क्या तुम्हारा भाई कल बाजार नहीं जा रहा था? तो was your brother not going to market yesterday. Brother एक ही है, एक ही भाई है, तो इसलिए हमने वाज का प्रयोग किया शुरू में, एक वचनकर्ता के साथ वाज का प्रयोग। वाज शुरू में इसलिए आया क्योंकि क्या शुरू में था, तो was your brother not going to market yesterday, क्या तुम्हारा भाई कल बाजार नहीं जा रहा था। अब बात करते हैं डबल इंटरगेटिव की, यानी कि वे वाक्य जिन वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द हो। तो ऐसे वाक्यों की अंग्रेजी बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, अब तक हमने क्वेश्चन वर्ड को यानी कि प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी को सबसे शुरू में रखा है। तो पहले क्वेश्चन वर्ड, फिर हेल्पिंग वर्ब यानी कि वाज या वर, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट यदि वाक्य में हो, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G, फिर ऑब्जेक्ट और फिर अदर वर्ड। उदाहरण देखेंगे, जैसे एग्जाम्पल, बच्चा क्यों रो रहा था? तो क्योंकि इंग्लिश क्यों है, जो क्वेश्चन वर्ड है वो क्यों है, तो क्योंकि इंग्लिश शुरू में आ गई, why was the child weeping, was बच्चा एक ही है, एक वचन करता है, तो why was the child weeping, not इसने नहीं लगाया क्योंकि वाक्य में नहीं था, तो why was the child weeping, बच्चा क्यों रो रहा था। वे कल क्रिकेट कहाँ खेल रहे थे? तो क्वेश्चन वर्ड क्या हुआ, कहाँ, कहाँ की इंग्लिश शुरू में ले आए, वेयर वर दे, क्योंकि दे बहुवचन है तो दे के साथ वर आ गया, where were they playing cricket yesterday, where were they playing cricket yesterday, वे कल क्रिकेट कहाँ खेल रहे थे। अगला उदाहरण, वह उसकी मदद कब नहीं कर रहा था? तो क्वेश्चन वर्ड क्या हुआ, कब, तो कब की English when was he not helping him, when was he not helping him, not वाक्य में नहीं था इसलिए यहाँ सब्जेक्ट के बाद नहीं आ गया सब्जेक्ट ही, तो when was he not helping him, वह उसकी मदद कब नहीं कर रहा था।
अगला उदाहरण, उसे कौन बुला रहा था? तो कौन की इंग्लिश शुरू में आएगी क्योंकि कौन क्वेश्चन वर्ड है, तो कौन, हु वाज कॉलिंग हिम। तो ये इंट्रोगेटिव और double interrogative past continuous tense के आपको बताए। अब आप अपनी एक्सरसाइज को हल करेंगे और अभ्यास करेंगे।